हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study circle 24 में। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों के लिए बहुत ही एक अच्छी खबर है। हाँ बिल्कुल आप सही देख रहे हैं, CG open board class 10th और 12th दोनों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। खबर ये है कि उनका जो एग्ज़ाम है 14 जून से होने जा रहा है और किस मोड में होगा वो आप देख लीजिए। ये बहुत ही अच्छी खबर है आप लोग के लिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस न्यूज़ आर्टिकल के माध्यम से आपको ये बताया गया है कि छत्तीसगढ़ में 14 जून से ओपन बोर्ड की परीक्षा होने जा रही है, ठीक है। देख लीजिए इसमें क्या कहा गया है, मैं वो आपको बता दे रहा हूँ। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के 1 जून से 12वीं बोर्ड की परीक्षा आयोजित करने के एक दिन बाद ही ओपन की परीक्षा की तिथि भी घोषित कर दी गई है, ठीक है। और साथ में छत्तीसगढ़ राज्य ओपन की 10वीं और 12वीं की परीक्षा 14 जून से आयोजित करेगा। इसमें 1,35,000 परीक्षार्थी शामिल होंगे। इस परीक्षा में भी परीक्षार्थी घर बैठकर, ये देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है कि इसमें भी परीक्षार्थी घर बैठकर ही परीक्षा देंगे, ठीक है। तो ऑफिशियली ये अनाउंसमेंट हो चुका है, लेकिन अगर हम बात करें ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तो वो अभी तक नहीं जारी किया गया है, ठीक है। तो जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की जाती है उसे भी हम आपको बता देंगे, लेकिन अब ये इस न्यूज़ आर्टिकल के माध्यम से ये फाइनल हो चुका है कि जो ओपन बोर्ड का एग्ज़ाम है वो अभी ब्लेंडेड मोड में ही होगा। और लगातार हम लोगों के द्वारा यही मांग की जा रही थी ब्लेंडेड मोड के लिए, क्योंकि देखिए ब्लेंडेड मोड में आपका जो परसेंटेज है वो काफ़ी अच्छा बन सकता है, ठीक है। अगर बात करें अगर जनरल प्रमोशन दिया जाता है तो देखिए केवल आपके पास केवल 2 से तीन, तीन असाइनमेंट थे जिसे आपने जमा की जमा कर देंगे आप तीसरा असाइनमेंट भी, तो 3 असाइनमेंट होगा। उस आधार पर अगर आपको मार्क्स मिलते, नंबर दिया जाता, क्योंकि आपका प्रैक्टिकल भी नहीं ऐड होता, तो इस कारण से आपके परसेंटेज बहुत कम आते। और लेकिन अब ब्लेंडेड मोड घर बैठकर आपको एग्ज़ाम देना है, कोई भी टेंशन आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आप अच्छे से एग्ज़ाम दे सकते हैं और आप अच्छे से अच्छा परसेंटेज बना सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है और जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी हम आपको ज़रूर बता देंगे, ठीक है। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स काफ़ी टेंशन में थे और काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे थे कि हमारा कुछ डिसाइड नहीं हो रहा, यानी हमारे बोर्ड एग्ज़ाम का कुछ डिसाइड नहीं हो रहा, तो ये फाइनली डिसीजन ले लिया गया है, ठीक है। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं की गई है, ठीक है। मैंने वहाँ पास फ़ोन लगाकर भी पूछा, लेकिन वहाँ के जो, जो नंबर हैं वो लगातार बंद आ रहे हैं, क्योंकि अभी किसी कारणवश अभी भी ओपन बोर्ड के ऑफिस में तो अभी भी ताला ही लगा हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दी जाती है हम आपको ज़रूर बता देंगे, ठीक है।
इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए जिससे कि सभी स्टूडेंट जिनको टेंशन हो, हो रहा था वो सभी रिलैक्स हो सकें, ठीक है। और भी ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। और एक इंपॉर्टेंट नोट्स और है कि आप कई लोग पूछ रहे थे कि उनका जो तीसरा असाइनमेंट है वो कब जमा करना है, तो ध्यान रखिए 1 जून को स्कूल, सारे स्कूल ओपन हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि 1 जून से ट्वेल्थ वालों के लिए आंसर शीट और आंसर शीट दिया जाना है, ठीक है। आंसर शीट दिया जाएगा और साथ में क्वेश्चन पेपर, तो इसलिए सारे स्कूल खुलेंगे। तो उस समय आप अपने स्टडी सेंटर से कांटेक्ट करिए और उसी दिन या फिर उसके 1 से लेकर 5 के बीच में आप कभी भी जाकर तीनों असाइनमेंट, कुछ लोग ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने तीनों असाइनमेंट जमा नहीं किया है, कुछ ऐसे हैं जिनका एक जमा है, दो जमा नहीं हुआ है, तो उन दो को आप सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन फाइनली है 1 जून को आपका स्कूल यानी स्टडी सेंटर है वो तो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आप कांटेक्ट बनाइएगा उस समय अपने स्टडी सेंटर से, वहाँ आप सबमिट कर दीजिए, ठीक है। और कुछ लोग स्टूडेंट्स ये भी कह रहे थे कि उनसे पैसे मांगे जा रहे हैं, तो देखिए पैसे देने का कोई भी रूल नहीं है, तो इसलिए आप सभी से मेरा ये निवेदन है कि कोई भी पैसे नहीं देगा सबमिट करने का, ठीक है, राइट। क्योंकि कहीं भी किसी भी स्कूल में किसी भी स्टडी सेंटर में लेने का, पैसे लेने का कोई आदेश नहीं है, ठीक है। तो आप लोग कृपया कर कोई भी पैसे ना दें, ठीक है, ओके। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आप हमारे चैनल के साथ बने रहें, okay. Thank you and good bye.